तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? जैसा कि मैंने अभी बताया था कि one U I five point zero का अपडेट आ चुका है मेरे Samsung A fifty two S में। तो आज मैं आपको one U I five point zero के नए फीचर के बारे में बताने वाला हूँ, या फिर बोल सकते हैं सबसे पहले मैं बताने वाला हूँ गुड लक ऐप का एक मॉड्यूल के बारे में, registar, या बोल सकते हैं registar, जो कि one U I five point zero को पे ही सपोर्ट करता है। अगर आप one U I five point zero पे नहीं है तो ये वाली ऐप आपके मोबाइल पे नहीं चलेगी। इस ऐप को बहुत ही अच्छा माना जाता है, या बोल सकता हूँ मुझे तो यह बहुत सही लगी क्योंकि बहुत ही मस्त कस्टम, कस्टमाइजेशन के लिए ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। तो ये ऐप कहाँ मिलेगी, कैसे यूज करेंगे, आगे आपको बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को जरूर Subscribe कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा देना, और हो सके मुझे तो इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो करना ना भूलें। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी अरोरा, आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ registar app के बारे में। तो उसके लिए आपको यहाँ पर जाना है अपने मोबाइल के गुड लक ऐप में। गुड लक ऐप में जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है लाइफ ऑफ में, आपको एक ऑप्शन मिलेगा या बोल सकते हैं एक नया फीचर मिलेगा registar. आपको वहाँ जाके अपने गैलेक्सी स्टोर में जाके इसको अपडेट या फिर डाउनलोड कर लेना, सॉरी यानी इंस्टॉल कर लेना है, क्योंकि अगर आपने अभी अभी recently one U I five point zero पे गए हैं तो ये आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, पहले डाउनलोड नहीं होगा। जो कि है one U I thirty M B का ये ऐप है, ठीक है। इस ऐप का मेनली काम क्या क्या है, ये सेटिंग्स ऐप को और साइट की को कस्टमाइज करने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो आप इसको इंस्टॉल, आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको वापस अपने वहीं ऐप पे आना है। उसी ऐप पे आने के बाद तो यहाँ पर जो कस्टमाइजेशन का सबसे पहला जो ऑप्शन दिया मिलेगा आपको इस ऐप के अंदर, वो है आप सेटिंग्स की जो ऐप्स होती है ना उसको कस्टमाइज कर सकते हैं। कैसे? स्टार ऐप में जाने के बाद सबसे ऊपर सबसे पहला जो ऑप्शन मिलेगा आपको कस्टमाइज your settings home. तो आपको इसमें जाना है। इसमें जाने के बाद आपको ऊपर जाना है मेन्यू एंड ग्रुप सेटिंग। आप यहाँ पर देखेंगे जैसा कि आपको सेटिंग्स में ऐप्स मिलती हैं, आप बोल सकते हैं सेटिंग्स मिलती है, सब कंटिन्यू आपको यहाँ पर मिल रही होगी। तो आप यहाँ पर अपने सेटिंग्स का जो पेज है यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं। लाइक जो samsung अकाउंट है, अगर आपको ऊपर की तरफ नहीं चाहिए जो ऊपर दिखता है, आप चाहें तो यहाँ नीचे की तरफ कर दें या नीचे दिखने लग जाएगा। या फिर अगर आपको बोलो ये जो भी चीज़ आपको ऊपर नीचे करना है, या फिर जैसे कनेक्टिंग डिवाइस वाला ऑप्शन आपको नहीं चाहिए, आप यहाँ से हटा दो और इसको सेव कर दो। अब क्या होगा, आप यहाँ सेटिंग पे जाएंगे तो आप देखेंगे जैसे कि वहां पर samsung नोट्स वो samsung अकाउंट वाला ऑप्शन हट गया है और यहाँ पर कनेक्टेड डिवाइस वाला ऑप्शन हट गया है। samsung अकाउंट मैंने नीचे कर दिया था तो अब आपको यहाँ पर नीचे मिलने लगा है, आप देख रहे होंगे। तो आप यहाँ पर पूरी तरह से इसको कस्टमाइज कर सकते हैं कि कैसा आपको वहां पर दिखे, कौन कौन से पे आप सेटिंग को ऑफ करना चाहें तो आप यहाँ से हटा देंगे तो सेटिंग वहां से हट जाएंगी, और ऊपर नीचे करना चाहे तो आप यहाँ से उसको हटा सकते हैं। तो ये कमाल का ऑप्शन दिया गया है। उसके बाद जो अकाउंट का नेम आपको निकनेम मिले तो आपको निकनेम पर क्लिक कर देना है, और जो वहां पर आपको ईमेल, ईमेल एड्रेस दिखता है तो आप यहाँ से अगर ईमेल एड्रेस भी दिखाना नहीं चाहते उस पर क्लिक कर दो। यहाँ पर मेरा ईमेल एड्रेस भी आप देख रहे होंगे हट गया। तो आप यहाँ से पूरी तरह से उसको मैनेज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आएंगे बैक, बैक आने के बाद आपको मिलेगा सेटिंग चेंज हिस्ट्री। अब यहाँ पर क्या होगा, जो भी सेटिंग चेंज होगी उसकी हिस्ट्री आपको यहाँ पर मिलेगी। लाइक मान लो मैंने यहाँ से ये फ्लाइट मोड ऑन करा, और ये फ्लाइट मोड मैंने ऑफ करा, ऑन करा वापस, तो ये भी हिस्ट्री आपको यहाँ पर मिल जाएगी। आप देख रहे होंगे सेटिंग की हिस्ट्री, आपको जो भी सेटिंग चेंज होगी सब हिस्ट्री आपको यहाँ पर मिल जाएगी। उसके बाद नीचे आएगा सर्च का ऑप्शन, जो कि कमाल का ऑप्शन है। सबसे पहले मिलेगा डिस्प्ले पॉलिसी एक्यूरेसी। अब देखो जैसे कि मान लो मैं सेटिंग पे आया, अब मैंने सेटिंग पे आने के बाद मैंने यहाँ पर सर्च मारा लाइक साउंड, ठीक है, मैंने यहाँ पर सर्च मारा साउंड। अब यहाँ साउंड आने के बाद आप देखेंगे सबके नाम दिख रहे हैं और बहुत सारे जहाँ जहाँ साउंड है वहाँ दिख रहे हैं। अब ये आपको नॉर्मल दिख रहा है। अब इसमें आप क्या कर सकते हैं, आपको यहाँ पर मेन्यू जो चाहिए, जो साउंड से नाम से मेन्यू है वही दिखें, तो आप यहाँ पर मेन्यू ऑर्डर पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपको सबके मेन्यू दिखने लग जाएंगे। आप देख रहे होंगे मेन्यू के अंदर आपको दिख जाएगा किस मेन्यू के अंदर कौन सी सेटिंग्स आपको मिल रही है, तो यहाँ पर ये मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर मिलेगा अलाउ क्रिएशन ऑफ शॉर्टकट्स, ये बहुत अच्छा फीचर है। यहाँ पर क्या होगा, मान लो यार मुझे साउंड नोटिफिकेशन या साउंड एंड वाइब्रेशन या जैसे मुझे म्यूट ऑल साउंड वाला है, ये मुझे अपने शॉर्टकट बनाना है, तो आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है और वो बाहर आपको मिल जाएगा mute all sound shortcut add. आप उसका इसका एक शॉर्टकट क्रिएट हो जाएगा जिसको आप बहुत इजीली क्विकली ऑन या ऑफ कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर आपको शॉर्टकट क्रिएट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। उसके बाद उसी में एक और ऑप्शन दिया गया है आपको सर्च में हाई टेक सजेशन। कैसे, मान लो आप यहाँ सेटिंग्स पे आके इसको हटाया और ये जो सजेशन वाला ऑप्शन मिलता है ना, ये आपको अगर हटाना है कि ये कुछ भी नहीं चाहिए मुझे, तो आप यहाँ से हटा देंगे तो आपको सजेशन का ऑप्शन यहाँ से हट जाएगा, आपको सजेशन एक भी नहीं दिखेगा, सब डायरेक्ट वहां पर चलने लग जाएगा। उसके बाद दोस्तों जो कमाल के फीचर दिए गए सेटिंग सेक्शन में, यहाँ पर बैक टैप एक्शन वाला फीचर जो कि आईफोन में आपको पहले ही मिलता था, अब इसको यहाँ पर दे दिया गया। कैसे आपको इसको ऑन कर लेना है, ठीक है। ऑन करने के बाद सबसे पहले दिया है डबल टैप वाला फीचर। जैसे कि मैंने यहाँ पर टिक कर दिया कि डबल टैप जैसे ही मैं करूँ बैक पे और ये पॉपअप विंडो में चले जाए, तो आप देखेंगे ये डबल टैप मैं यहाँ से कर रहा हूँ, मैंने थोड़ा सा करा और मैंने एक दो, तो आप देखेंगे यहाँ पर पॉपअप ऐसा हो गया है। और ऐसे ही आपको ट्रिपल टैप का ऑप्शन दिया गया है। तो ट्रिपल टैप में मैंने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया शो रिसेंट्स ऐप, या फिर मैंने सिलेक्ट कर लिया टैग एंड शेयर स्क्रीनशॉट, एक दो तीन, तो आप देखेंगे स्क्रीनशॉट भी यहाँ पर क्लिक हो गया है। तो कमाल का ये फीचर दिया गया है यार भाई। उसके बाद यहाँ पर दिया गया है साउंड एंड साइड की होल्ड एक्शन, ये भी बहुत अच्छा है। यहाँ पर जो ये जो पावर की होती है या साइड की होती है, आप उसका जो प्रेस एंड होल्ड करके कुछ भी आप इससे करा सकते हैं। मतलब कि लाइक आपने देखा कि ये जो फीचर सबसे बेस्ट लगा मुझे, म्यूट और अनम्यूट ऑल वॉल्यूम, जैसा कि आपको आईफोन में मिलता है कि साइड में बटन मिल जाता है, सेम उसी तरह से ये काम करेगा। और भी इसमें बहुत सारी एक्टिविटी है, अगर कोई ऐप भी खोलना चाहे तो आप यहाँ पर कोई ऐप को भी एक्शन में डाल सकते हैं।
अब मैंने इस पर डाल दिया म्यूट और अनम्यूट का ऑप्शन, ठीक है। अब मैं जब भी इसको प्रेस करके रखूंगा थोड़ी देर तो ये यहाँ पर अनम्यूट हो गया है, और जैसे ही प्रेस करके रखूंगा तो ये म्यूट हो गया है। तो बहुत ही कमाल के फीचर्स है जो कि रजिस्टार की ऐप में है, जो मैंने आपको बताया। ये जो सभी फीचर है बहुत ही शानदार मुझे लगे यार। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you दोस्तों। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, और अगर आपको लगता है दोस्तों वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम या फेसबुक पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को जरूर Subscribe कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा देना, और हो सके तो इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।